ओम महालक्ष्मी नमो नमः। धनतेरस पर राशि अनुसार खरीदे ये वस्तुएं, धन में होगी तेरह गुना वृद्धि। शास्त्रों में धनतेरस के दिन खरीदारी करना काफी शुभ माना गया है। मान्यता है कि इस दिन खरीदारी करने पर जो भी चीज आप घर पर लेकर आते हैं उसमें तेरह गुना वृद्धि होती है और घर में सुख समृद्धि का आगमन होता है। धनतेरस के दिन अगर आप राशि के अनुसार खरीदारी करेंगे तो यह आपके जीवन में सुख समृद्धि के साथ ही आपके समस्त मनोरथों को सिद्ध करने वाला माना जाता है। तो आइए जानते हैं धनतेरस पर राशि के अनुसार आपको क्या खरीदना चाहिए। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार दीपावली से दो दिन पूर्व भगवान धन्वंतरी जी का शुभ जन्मोत्सव धनतेरस के रूप में ही मनाया जाता है। बताया जाता है कि जब भगवान धन्वंतरी जी का अवतरण हुआ था उस समय उनके हाथ में अमृत से भरा हुआ कलश था। धनतेरस के दिन सोना चांदी खरीदने की परंपरा प्राचीन काल से चली आ रही है। मान्यता है कि इस दिन खरीदी गई वस्तु आपको तेरह गुना होकर वापस मिलती है। तो आइए जानते हैं राशि के अनुसार धनतेरस के दिन आपको क्या खरीदना चाहिए। तो सबसे पहले जानते हैं कि मेष राशि के जातकों को धनतेरस के दिन क्या खरीदना चाहिए। मेष राशि के जातकों को धनतेरस पर चांदी के बर्तन खरीदने चाहिए। यह उनके लिए बहुत ही लाभकारी होगा। चांदी खरीदने से भगवान कुबेर जी प्रसन्न होते हैं और उनके धन में अपार वृद्धि की संभावना होती है। सायंकाल हनुमान जी की पूजा अवश्य करें। हो सके तो ग्यारह पाठ हनुमान चालीसा का एकांत होकर करें, आपको आश्चर्यजनक लाभ मिलेगा। अब जानते हैं वृषभ राशि के जातकों को धनतेरस पर क्या खरीदना चाहिए। वृषभ राशि के जातकों को धनतेरस पर चांदी की वस्तु या आभूषण खरीदना बहुत ही शुभ है। वृषभ राशि का स्वामी शुक्र ग्रह है, जो सुख, संपन्नता और वैभव का प्रतिनिधित्व करता है। इसलिए वृषभ राशि वालों को अपने धन में वृद्धि करने के लिए धनतेरस के दिन चांदी की वस्तु खरीदना बड़ा ही शुभ रहेगा। अब जानते हैं मिथुन राशि वालों को धनतेरस के दिन क्या खरीदना चाहिए। धनतेरस के दिन मिथुन राशि के जातकों को सोने के आभूषण खरीदने चाहिए और हरे रंग का घरेलू सामान खरीदना भी उनके लिए फलदायी रहेगा। मान्यता है कि आभूषण खरीदने से घर में धन संपदा बनी रहती है। ऐसा करने से आप पर भगवान धन्वंतरी की कृपा बरसेगी। अब जानते हैं कर्क राशि के जातकों को धनतेरस पर क्या खरीदना चाहिए।
कर्क राशि के जातकों को धनतेरस पर चांदी का श्री यंत्र लाना लाभकारी रहेगा। श्री यंत्र लेने के बाद कुछ और भी खरीदे तो भी शुभ रहेगा और आपकी तिजोरी कभी खाली नहीं होगी। आप पर मां लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी। अब जानते हैं सिंह राशि के जातकों को धनतेरस पर क्या खरीदना चाहिए। सिंह राशि के जातकों के लिए सोना खरीदना अति उत्तम माना जाता है। धनतेरस पर सोने की वस्तु जैसे सोने के सिक्के, सोने के गहने और सोने के बर्तन खरीदना अत्यंत शुभ रहेगा। इसके साथ साथ बर्तन या कोई धार्मिक किताबें आप खरीद सकते हैं। इस वर्ष आप पर मां लक्ष्मी की अटूट कृपा बरसेगी। अब जानते हैं कन्या राशि के जातकों को धनतेरस पर क्या खरीदना चाहिए। कन्या राशि के जातक धनतेरस पर कांसे से बनी चीजों की खरीदारी करें। इनसे आपके धन में वृद्धि होगी और धन को किसी शुभ जगह पर निवेश करने पर आपको लाभ प्राप्त होगा। अब जानते हैं तुला राशि के जातकों को धनतेरस पर क्या खरीदना चाहिए। धनतेरस को शुभ और फलदायी बनाने के लिए तुला राशि के जातक सौंदर्य से संबंधित वस्तु खरीदे, इत्र सोने चांदी के आभूषण खरीदे, चांदी से बना आभूषण या चांदी के सिक्के जरूर खरीदे। इससे आपको सुख समृद्धि की प्राप्ति होगी और मां लक्ष्मी की कृपा आप पर बनी रहेगी। अब जानते हैं वृश्चिक राशि के जातकों को धनतेरस पर क्या खरीदना चाहिए। वृश्चिक राशि वालों को धनतेरस पर सोने के गहने और सिक्के या फिर तांबे के बर्तन खरीदने चाहिए। इस दिन आप पीतल भी खरीद सकते हैं, क्योंकि अगर वृश्चिक राशि वाले धनतेरस के दिन शुभ पीतल की वस्तु खरीदते हैं तो आपके धन में अपार वृद्धि की संभावना है। अब जानते हैं धनु राशि के जातकों को धनतेरस पर क्या खरीदना चाहिए। धनु राशि के जातक धनतेरस के दिन वाहन और चांदी के बर्तन खरीदे। चांदी धनु राशि वालों के लिए अत्यंत शुभ माना गया है। इस दिन आप चांदी के आभूषण, बर्तन, चांदी का सिक्का और वाहन की खरीदारी करते हैं तो यह आपके जीवन में समृद्धि लाएगा। अब जानते हैं मकर राशि के जातकों को धनतेरस के दिन क्या खरीदना चाहिए। मकर राशि के जातकों के लिए धनतेरस काफी मायने रखता है। धनतेरस के इस पर्व पर वाहन और सजावट की चीजें खरीदना आपके लिए शुभ रहेगा। आप चांदी और स्टील के बर्तन भी खरीद सकते हैं, मगर यह भी ध्यान रखें कि यदि आप वाहन खरीद रहे हैं तो उसकी पेमेंट एक दिन पहले ही कर दे, क्योंकि धनतेरस वाले दिन बड़ी पेमेंट करना शुभ नहीं माना जाता है।
अब जानते हैं कुंभ राशि वालों को धनतेरस के दिन क्या खरीदना चाहिए। कुंभ राशि का स्वामी शनि है। ऐसे में आपके लिए चांदी और स्टील के बर्तन की खरीदारी करना शुभ और अत्यधिक फलदायी रहेगा। इसके साथ ही आप इस दिन बैंकों में पैसे जमा करवा सकते हैं। इससे धन के देवता भगवान कुबेर की कृपा आप पर बरसेगी। अब जानते हैं मीन राशि के जातकों को धनतेरस के दिन क्या खरीदना चाहिए। मीन राशि का स्वामी ग्रह गुरु है। मीन राशि के जातक धनतेरस वाले दिन चांदी के बर्तन या आभूषण खरीदे। चांदी मीन राशि वालों के लिए अत्यंत शुभ मानी गई है। धनतेरस पर आपको चांदी के आभूषण या चांदी के सिक्के खरीदने से शुभ फलों की प्राप्ति होगी और कुबेर देवता की कृपा आप पर बनी रहेगी। ओम महालक्ष्मी नमो नमः। धन्यवाद।